बच्चों, अभी तक हमने मैनेजमेंट पोर्शन किया हुआ है। आइए आज हम सेक्शन बी या बीएसटी का जो बी पोर्शन है उसको स्टार्ट करते हैं पोर्शन ए को फिनिश करने के बाद। पोर्शन बी में जो चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे वो है FINANCIAL MANAGEMENT या वित्तीय प्रबंध जिसे हम कहते हैं। बच्चों, अब समझने की बात यह है कि वित्त क्या होता है। जैसे कि आप सब जानते हैं, वित्त में हम किसकी बात कर रहे हैं? फंड की, पैसे की, धन की, कोषों की, इन सब चीज़ों की बात कर रहे हैं। और वित्त क्यों ज़रूरी है? एक सामान्य जीवन में भी देखें तो अगर हम सामान्य जीवन जीना चाहते हैं तो अगर हमें खाने पीने की वस्तुएँ खरीदनी है, वहाँ पे भी वित्त की आवश्यकता होती है। इवन आजकल पानी भी बिसलरी की बॉटल्स में मिलने लग गया है, उसमें भी पैसे की आवश्यकता होती है। और इसके अलावा अपने दैनिक जीवन में कई ऐसे कार्य हैं जिनको करने के लिए हमें वित्त की आवश्यकता होती है। अगर ऑफिस तक जाना है तो उसके लिए गाड़ी चाहिए, उसके लिए भी पैसे चाहिए। अब गाड़ी में पेट्रोल डलवाना है, उसके लिए भी पैसे चाहिए, ठीक है। तो हर छोटे से छोटे जगह पे हम देखते हैं कि पैसों की आवश्यकता होती है। अब हम इसे व्यावसायिक तौर पर समझें तो वित्तों की आवश्यकता है, वित्त की आवश्यकता क्यों होती है? वित्त की आवश्यकता क्यों होती है बच्चों? अब यह वित्त क्यों ज़रूरी है? वित्त ज़रूरी है ताकि कोई भी व्यवसायी जिसने अपना बिजनेस स्टार्ट किया है वो अपने बिजनेस को क्या कर सके, बढ़ा सके, उसको एक्सपैंड कर सके, उसको आगे मॉडर्न स्ट्रक्चर दे सके और उसमें नई मशीनें लगा सके, उसमें रॉ मटेरियल लगा सके। इन सारे कार्यों के लिए वित्त की आवश्यकता होती है। अब अगर हम देखें तो व्यावसायिक रूप से अगर वित्त का अर्थ देखें तो व्यावसायिक रूप से वित्त का अर्थ यह होता है कि किस तरीके से या कहाँ से हम कोषों को प्राप्त करें, उन कोषों को अब प्राप्त करने के बाद उनका कहाँ विनियोग करें, और तीसरा जो प्राप्त लाभ है उसको किस तरीके से हम वितरण करें या कहाँ कहाँ वितरण करें, यह सवाल उठता है। अब बच्चों, जो तीन बातें मैंने कही वो मैंने कहा कि कोषों की प्राप्ति और कोषों का विनियोग और तीसरा कोषों से प्राप्त लाभों का वितरण। तो जो कोषों की प्राप्ति होती है वो दो जगह से हो सकती है, या तो ओनर्स फंड। ओनर्स फंड क्या होते हैं? जो व्यवसायी होंगे उनके खुद के फंड होंगे, वो ओनर्स फंड यूज़ कर सकते हैं, या फिर क्या कर सकते हैं, लोन ले सकते हैं या डिबेंचर्स इशू कर सकते हैं।
बच्चों, ये जो मैं आपको टेक्निकल वर्ड बोल रही हूँ, इसके बारे में चर्चा हम पाठ में आगे बढ़ते हुए करेंगे। अभी इसे शॉर्ट में समझा रही हूँ मैं आपको। लोन जैसे आप जानते हैं कि बैंकों से हम ऋण लेते हैं ब्याज दे करके, तो ये लोन हो गया। और ओनर्स फंड क्या होता है, जो उनके खुद के इक्विटी शेयर्स होते हैं उन्हें हम ओनर्स फंड में कहते हैं। उन्होंने जो अपने पैसे बचा के रखे हैं अपने पास कि व्यवसाय में आगे लगा सके। तो कोषों की प्राप्ति हम दो जगह से कर सकते हैं या कोई व्यवसाय दो जगह से कर सकता है। अब दूसरी बात मैंने कही कि कोषों का विनियोग, मतलब इन कोषों का विनियोग कहाँ किया जाएगा, चाहे वो लॉन्ग टर्म बेसिस पे हो चाहे वो शॉर्ट टर्म बेसिस पे हो। लॉन्ग टर्म बेसिस पे कहाँ विनियोग होगा, क्या आप बता सकते हैं? या हम फिक्स एसेट्स खरीदेंगे। अब फिक्स एसेट्स क्या होते हैं? फिक्स एसेट्स वो होते हैं जैसे कि मान लीजिए किसी व्यक्ति को व्यवसाय शुरू करना है तो उसे लैंड लिया यानी भूमि ली, अब उसके लिए उसने क्या प्लांट बनाया, ओके, उसमें उसने मशीनें लगाई, तो ये सब किस में आते हैं? फिक्स्ड एसेट्स में आते हैं, जो कि लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स दे सकते हैं। इनमें हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करते हैं। और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट कहाँ होता है? वहाँ जहाँ पर डिबेंचर्स इशू होते हैं, ठीक है, उसके बाद शेयर्स खरीदे जाते हैं, उस पर पैसे लगाए जाते हैं, तो ये लॉन्ग, ये शॉर्ट टर्म होते हैं। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट कहाँ किया जाए, इन जो प्राप्त कोषों का है वो है दूसरा सवाल होता है। और उसी तरह तीसरा सवाल ये है कि कोषों से प्राप्त लाभों का वितरण। अब वितरण किसमें करना है? जो शेयर होल्डर्स हैं, जिन्होंने अपना पैसा लगाया था व्यवसाय में, उनको प्राप्त लाभ होने के बाद उस लाभ से को किस तरीके से वितरित किया जाए, उनके शेयर्स कितने उन्होंने दिए थे, उसका उस कंपनी में कितना परसेंट शेयर था, उस हिसाब से उनको क्या किया जाएगा, लाभ का वितरण किया जाएगा। तो कुल मिला के व्यावसायिक वित्त को हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि जो कोष हैं उनको कहाँ से प्राप्त किया जाए और प्राप्त कोषों को कहाँ विनियोग किया जाए और उस विनियोग के उपरांत जो लाभ अर्जित होता है उन लाभों का वितरण किन्हें और कैसे किया जाए। अब हमें व्यावसायिक वित्त का अर्थ समझ में आ गया। व्यावसायिक वित्त के अर्थ को जानने के बाद हम चलिए समझते हैं कि व्यावसायिक वित्त की आवश्यकता क्यों है। जैसे कि मैंने चैप्टर को शुरू करने से पहले बहुत छोटे से मैं आपको बताया था कि जो व्यवसाय को चलाने के लिए वहाँ को उसको स्टार्ट करने से लेकर के उसको चलाने तक में पूरा का पूरा किसका इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है वित्त यानी पैसों का इम्पोर्टेंट रोल होता है। अब <clears throat> वो किस तरीके से होता है?
मान लीजिए हम एक प्लांट लगाते हैं, वहाँ पे हमें वित्त की आवश्यकता करी। अब उसके मॉडर्नाइजेशन के लिए मतलब उसका आधुनिकीकरण करना है, उसके ग्रोथ के लिए उसको क्या करना है, हमको विस्तार देना है और उसका विविधीकरण करना है, उसका डिवर्सिफिकेशन करना है। वहाँ पे भी वित्त की आवश्यकता हो गई। पहले हमने स्थापित किया, प्रारंभ किया, उसके बाद उसका मॉडर्नाइजेशन यानी आधुनिकीकरण किया, उसके बाद उसको ग्रोथ किया मतलब उसका विस्तार किया और उसके बाद विविधीकरण किया यानी डिवर्सिफिकेशन किया। इन सब में विविधता की आवश्यकता पड़ी। अब इसके बाद क्या है, हमको व्यवसाय को चलाना है, उसके लिए भी हमको कैश की ज़रूरत है, फंड की ज़रूरत है। और उसके उपरांत क्या हो सकता है, उसके उपरांत हो सकता है कि जब रॉ मटेरियल ख़रीदना है, अपने लेबर्स को पेमेंट करना है, ठीक है, अपने एम्प्लॉयज़ को पेमेंट करना है, इन सभी चीज़ों में क्या करते हैं, वित्त की आवश्यकता होती है। अब क्या हुआ, प्रॉफिट गेन होने लग गया या व्यवसाय चल पड़ा, इस स्थिति में प्रॉफिट आने लग गए। प्रॉफिट आने के बाद फिर से इन्वेस्टमेंट प्लान करना पड़ेगा। अब इन्वेस्टमेंट प्लान होगा तो वहाँ पे भी किसकी आवश्यकता होगी, वित्त की आवश्यकता होगी। मतलब अगर हम संपत्तियाँ और ख़रीदना चाह रहे हैं, मान लीजिए हम हमारे जो प्लांट हैं उसमें और क्या मशीनें लगाना चाह रहे हैं, या फिर हम चाह रहे हैं कि हम एक काम करते हैं और लैंड खरीद लेते हैं और वहाँ पे दूसरा कुछ व्यवसाय शुरू कर देंगे, तो वहाँ पे भी क्या होगा, वित्त की आवश्यकता होगी। तो बच्चों इस तरीके से हम समझ सकते हैं कि व्यवसाय में वित्त की आवश्यकता क्यों होती है। आइए अब हम कुछ परिभाषाओं के माध्यम से जानते हैं कि वित्तीय प्रबंध होता क्या है। बच्चों परिभाषाओं को जानने से पहले हम छोटा सा एक कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं कि वित्त प्रबंध होता क्या है। जैसे कि आप स्क्रीन पे वित्त और प्रबंध दो शब्द देख रहे हैं। अभी तक हमने सेक्शन ए में या फेज ए में बीएसटी के प्रबंध ही प्रबंध पढ़ा है, प्रबंध कैसे करना है, प्रबंध का कार्य क्या है, सब कुछ। अब यहाँ पे बात आ रही है फर्स्ट वर्ड यानी वित्त की, मतलब जो पैसा है उसको किस तरीके से मैनेज किया जाए। इन ऑल टोटल वित्त प्रबंध का मीनिंग यही होता है। मतलब जो हम फंड हमारे पास है, जो कैश हमारे पास है, जो फाइनेंस हमारे पास है, उसका हम किस तरीके से मैनेजमेंट करें, यूज़ करें, कहाँ उसको इन्वेस्ट करें, ये सारी चीज़ें इसके अंडर आती हैं। हम इसको इस तरीके से भी कह सकते हैं कि जो वित्तीय मैनेजमेंट है उसके अंतर्गत क्या किया जाता है कि जो वित्त है वो कहाँ से प्राप्त किया जा सके और कितना प्राप्त हो सकता है, उसकी जानकारी ले सकते हैं इसमें। उसके बाद उस प्राप्त वित्त को, ठीक है, लॉन्ग टर्म बेसिस पे या शॉर्ट टर्म बेसिस पे कहाँ इन्वेस्ट किया जाए। उसके बाद इन्वेस्टमेंट के बाद जो प्राप्त लाभ हैं हम उनको कहाँ कहाँ और किसे किसे वितरित कर सकते हैं, इसकी जानकारी ले सकते हैं। तो वित्तीय मैनेजमेंट को हमने ऐसे समझा। अब कॉन्सेप्ट को समझने के बाद आइए हम उन दो परिभाषाओं को समझते हैं और अपने इस कॉन्सेप्ट को और क्लियर करते हैं।
जो परिभाषाएँ हम स्क्रीन पे देख रहे हैं, वो पहली परिभाषा सर जे एल मेसी ने दी है। उनके अनुसार वित्तीय प्रबंध वह संचालन प्रक्रिया है जो एक व्यवसाय के कुशल संचालन के लिए आवश्यक वित्त को उपलब्ध कराने तथा उसका प्रभावपूर्ण उपयोग करने के लिए उत्तरदायी होती है। उसके बाद एक और परिभाषा देखते हैं। सर जे एफ ब्रेडली के अनुसार वित्तीय प्रबंध व्यावसायिक प्रबंध का वह क्षेत्र है जिसका संबंध पूंजी के विवेकपूर्ण उपयोग एवं पूंजी साधनों के सावधानीपूर्ण चुनाव से है, ताकि व्यय करने वाली इकाई अर्थात व्यावसायिक इकाई अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए अग्रसर हो सके। अब बच्चों, जैसे कि हमने ये दो डेफिनेशन देखी, तो अगर हम इसका निष्कर्ष निकालें तो इसका निष्कर्ष हम इस प्रकार निकाल सकते हैं कि जो वित्त प्रबंध होता है वो व्यावसायिक प्रबंध का वह क्षेत्र होता है जिसमें कि व्यवसाय को उसके उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए पूंजी क्या कराई जाती है, दिलवाई जाती है या उनको अवेलेबल कराई जाती है, ताकि उनका विवेकपूर्ण इस्तेमाल करते हुए और उनका उन पूंजी का पूरा सावधानी पूर्वक इस्तेमाल करते हुए क्या करें, हम उन उद्देश्यों की प्राप्ति करें। तो बच्चों, इस तरीके से हमने वित्तीय प्रबंध के कॉन्सेप्ट और उनकी डेफिनेशंस को समझा। अब प्रश्न उठता है कि जो वित्त प्रबंध है उसकी क्या भूमिका है या प्रबंध में वित्त का क्या महत्व है। बच्चों, अगर जनरल भाषा में हम देखें तो जिस तरीके से ब्लड या रक्त हमारे शरीर में उसका प्रवाहित होना इम्पोर्टेंट है, उसी तरह व्यवसाय में वित्त की आवश्यकता होती है। हर जगह पर पैसों की आवश्यकता होती है। इसे हम इस उदाहरण से समझ सकते हैं। अब अगर हम <clears throat> देखें तो जो वित्त प्रबंध है उसके अंतर्गत जो लिए गए निर्णय होते हैं, वो निर्णय जो होते हैं वित्तीय विवरणों में क्या किए जाते हैं, आंके जाते हैं। वित्तीय विवरण जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कहते हैं। अब ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जैसे कि आप जानते हैं कौन-कौन से होते हैं, trading account, profit and loss account, उसके अलावा बैलेंस शीट, इन सब पर वो जो डिसीजंस लिए जाते हैं या निर्णय लिए जाते हैं उनका प्रभाव दिखता है या उन डिसीजंस को लिखा जाता है, वो रोकड़ के या रकम के रूप में लिखा जाता है। अब अगर हम देखें तो व्यवसाय की जो प्रगति होती है वो इनकी जानकारी इनसे प्राप्त हो सकती है। मतलब जो बैलेंस शीट हमने तैयार की है या हमने जो ट्रेडिंग अकाउंट बनाया है, प्रॉफिट एंड शेयर अकाउंट बनाना है, इसके द्वारा हम किसी भी व्यवसाय की प्रगति, किसी भी मतलब जिस जिसका डिटेल्स उसमें लिखे गए हैं, ठीक है, जिसकी जानकारी उसमें दी गई है, उस व्यवसाय की बैलेंस शीट को देख करके या उसके trading and profit and loss account को देख करके हम बता सकते हैं कि इसकी, इस व्यवसाय की प्रगति क्या है। और जो वित्त होता है वो प्रबंध की वित्तीय जो विवरण होते हैं उनके विभिन्न पदों के निर्धारण में जो भूमिका निभाते हैं, हम उनको जो है कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझेंगे, जिससे कि हम इसके महत्व को और अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। आइए हम उन कुछ बिंदुओं को एक एक करके समझते हैं कि वे कुछ बिंदु क्या हैं। पहला बिंदु कह रहा है कि स्थायी संपत्तियों का निर्धारण, यानी डिटर्मिनेशन ऑफ फिक्स्ड एसेट्स। बच्चों, मैंने आपको बताया था फिक्स्ड एसेट्स क्या है। फिक्स्ड एसेट्स जैसे मशीन खरीद ली, भूमि ले लिया, ठीक है, या प्लांट खरीद लिया, ये जो सारी चीज़ें हैं वो फिक्स्ड एसेट्स है। अब जैसे कि आप उदाहरणों से समझ ही सकते हैं कि इसमें जो पूंजी का निवेश होगा वह अधिक मात्रा में होगा, ठीक है। तो इसे जो है हम इस निवेश को या इस तरीके के जो फिक्स्ड एसेट को हम किस तरह डिटरमाइन करते हैं, कैपिटल बजटिंग के थ्रू डिटरमाइन करते हैं। अब कैपिटल बजटिंग को हिंदी में क्या कहते हैं, जो कैपिटल बजटिंग है उसको हिंदी में पूंजी बजटिंग कहते हैं। यदि एक उदाहरण के माध्यम से समझें तो किसी व्यवसाय में अगर 500 करोड़ की पूंजी बजटिंग का निर्णय लिया गया है, ठीक है, तो वो जो 500 करोड़ होंगे वो उसमें सारी स्थायी संपत्तियां आ जाएंगी, पूरी की पूरी 500 करोड़ की होंगी। अब अगर हम इसके दूसरे बिंदु को समझें तो दूसरा बिंदु कहता है कि चालू संपत्तियों का निर्धारण, यानी current assets, determination of current assets. Current assets भी मैंने बता दिया था। अब उसको अगर उदाहरण से समझें तो अगर 500 करोड़ की कुल विनियोग किया गया है तो उसमें क्या हो जाएगा, क्या-क्या चीज़ें आएंगी, रोकड़ का देखना पड़ेगा, स्टॉक देखना पड़ेगा, देनदार देखना पड़ेगा, इन सभी में कितना कितना विनियोग किया जाए इन सब की जानकारी रखनी पड़ेगी। तो इस तरीके से हम क्या कर सकेंगे कि चालू संपत्तियों का निर्धारण कर सकेंगे। उसके बाद तीसरा बिंदु आता है दीर्घकालीन व अल्पकालीन वित्त के अनुपात का निर्धारण, यानी determination of long term and short term investments. अब देखिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में क्या जैसे क्या होगा, उसमें कॉस्ट ज़्यादा आएगा, ठीक है। अब जैसे कि मान लीजिए पैसा ज़्यादा है तो वहाँ पे तरलता या लिक्विडिटी भी बढ़ जाएगी, और ऐसा इसलिए हो सकता है, क्यों? क्योंकि हो सकता है पैसे की ज़्यादा होने के कारण क्या हो जाएगा, वह पैसा कहीं यूज़ नहीं हो पा रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा, उसमें तरलता आ जाएगी। तो इसलिए बच्चों जो दीर्घकालीन और अल्पकालीन वित्त का जो अनुपात है उसका निर्धारण करना भी बहुत ज़रूरी होता है।
फिर बात आती है चौथे बिंदु में जो कह रहा है कि दीर्घकालीन वित्त के विभिन्न स्रोतों का निर्धारण करना, यानी determination of proportion of various sources of long term finance. अब कौन-कौन से सोर्सेस हो सकते हैं या स्रोत हो सकते हैं जहाँ से हम इनको प्राप्त कर सकते हैं? हम इन्हें प्राप्त कर सकते हैं इक्विटी शेयर से, प्रेफरेंस शेयर से, रिटेन कैपिटल से और डिबेंचर से। अब इसे हम हिंदी में समझें तो इक्विटी शेयर को हम कहते हैं समतांश पूंजी, प्रेफरेंस शेयर को हम कहते हैं पूर्वाधिकार अंश पूंजी और रिटेन कैपिटल को हम कहते हैं संचित लाभ और डिबेंचर्स को हिंदी में हम कहते हैं ऋण, ऋण पत्र। तो ये जो है वेरियस सोर्सेस हैं या विभिन्न स्रोत हैं जिसके द्वारा हम दीर्घकालीन वित्त को प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद जो अंतिम बात आती है वो कहते हैं कि लाभ हानि खाते के विभिन्न पदों का निर्धारण करना, यानी determination of various items of profit and loss. अब बच्चों इसमें क्या होता है कि विवरण जो बनाया जाता है उसमें प्रॉफिट एंड लॉस को डिस्क्राइब करना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि कुछ हम सिंपल से वर्ड ले लेते हैं, हम ब्याज अगर देखते हैं यानी इंटरेस्ट, इंटरेस्ट को हम किससे जोड़ते हैं? ऋणों की राशि से जोड़ते हैं। हमने लोन लिया उस पर हमें हमेशा ब्याज लगता है कि नहीं, तो ब्याज को हम ऐसे समझ सकते हैं। उसके बाद हम अगर ह्रास देखते हैं तो उसको किस तरीके से समझते हैं कि जो दीर्घकालीन संपत्तियों की राशि है उससे हम उसको रिलेट करके देख सकते हैं या उससे उसका संबंध समझ सकते हैं। और अंतिम में अगर हम कटौती डिस्काउंट्स देखें तो उसको किस तरीके से समझ सकते हैं, तरलता से उसका संबंध हम समझ सकते हैं। तो बच्चों इस तरीके से हम यह समझ सकते हैं कि वित्त प्रबंध में जो प्रबंधक होता है, जो भी डिसीजंस लेता है वो कितना इम्पोर्टेंट होता है और उसके डिसीजन के बेसिस पे किस तरह के जो फेजेस आते हैं जिसे व्यवसाय को उसका सामना करना पड़ता है, चाहे वो प्रॉफिट के रूप में हो चाहे वो लॉस के रूप में हो। FINANCIAL MANAGEMENT के महत्व को जानने के बाद आइए अब हम जो है वित्तीय प्रबंध के उद्देश्य की ओर चलते हैं। वित्तीय प्रबंध के उद्देश्य क्या-क्या हो सकते हैं, यानी what are the objectives of financial management. जो फर्स्ट एंड फोरमोस्ट इनका ऑब्जेक्टिव होता है, जो इनके शेयर होल्डर्स हैं जो या इनके अंशधारी हैं, क्या किया जाए, उनके हितों की रक्षा किया जाए, अर्थात उन्होंने जो अंश लगाए हैं उनसे उनको किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट्स दिए जाएं उनके अंशों पर। इसे हम इस तरीके से भी कह सकते हैं कि जो व्यवसाय के स्वामियों का जो अधिकतम हित करना यही है, जिसका अर्थ होता है कि समता के अंशों का बाजार मूल्य में वृद्धि करना, अर्थात जो शेयर्स उन्होंने या जितना परसेंट पैसा दिया है उन शेयर्स को ख़रीदने में या फिर उस व्यवसाय को चलाने में। अब व्यवसाय चल पड़ा, प्रॉफिट्स आने लग गए, तो उन पे परसेंटेज डिसाइड करना कि जो शेयर होल्डर्स है जिन्होंने अपना पैसा लगाया है उस पर कितना परसेंट दिया जाए और उनको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ दिया जाए, क्योंकि जब शेयर होल्डर्स रहेंगे तभी उसी स्थिति में व्यवसाय अपना सुचारू रूप से कार्य करता रहेगा, क्योंकि जो शेयर होल्डर्स होते हैं वो समय समय पर अपने पैसों को लगाते रहते हैं। तो आगे हम इसमें चलेंगे कि ऑब्जेक्टिव्स को हम कुछ बिंदुओं के माध्यम से समझेंगे कि कौन-कौन से ऐसे बिंदु हैं जो कि इसके उद्देश्यों में शामिल होते हैं। जो पहला बिंदु है वो है वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, जिसे हिंदी में हम कहते हैं संपदा को अधिकतम करना। अब इसमें क्या होगा, संपदा को अधिकतम किससे कैसे किया जाएगा, इसमें जो भी डिसीजंस लिए जाएंगे वित्तीय प्रबंध में प्रबंधकों द्वारा, वो इस तरीके से लिए जाएंगे कि जो अंशधारियों द्वारा विनियोजित या जो इन्वेस्ट किया हुआ मनी है या जो पूंजी है उसको क्या किया जाए, उसमें वृद्धि की जाए। ठीक है, उनको जो लाभ दिए जा रहे हैं उसमें वृद्धि की जाए। अब ये किस तरीके से पॉसिबल है, उसको ये जो सूत्र दिख रहा है उसके हिसाब से हम समझ सकते हैं, जो कि आपके स्क्रीन पर विजिबल है। इसके अनुसार जो अंशधारी की कंपनी में वर्तमान संपदा बराबर अंशों की संख्या गुणे प्रति अंश बाजार मूल्य के हिसाब से हम इनका क्या कर सकते हैं, कैलकुलेशन कर सकते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, वेल्थ को मैक्सिमाइज करना है, किसके, शेयर होल्डर्स के। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, तीन फाइनेंशियल डिसीजंस लिए जाते हैं या तीन वित्तीय निर्णय लिए जाते हैं हम कह सकते हैं। ये फाइनेंशियल डिसीजन कौन-कौन से हैं, आइए देखते हैं। जो पहला फाइनेंशियल डिसीजन है वो है अनुकूलतम विनियोग निर्णय यानी ऑप्टिमम इन्वेस्टमेंट डिसीजन। अब जो पैसा है उसको कहाँ इन्वेस्ट करना है, जो पूंजी हमारे पास अवेलेबल है उसको कहाँ इन्वेस्ट किया जाए, long term basis, long term invest करें कि शॉर्ट टर्म बेसिस पे इन्वेस्ट करें, या फिक्स्ड एसेट्स पे इन्वेस्ट करें या फिर करंट एसेट्स पे इन्वेस्ट करें। ये जो समस्याएं हैं पहले उस, उसको सॉल्व करना है, उस पर डिसाइड करना है कि हमको इन्वेस्टमेंट कहाँ करना है जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। उसके बाद बात आती है कि अनुकूलतम पूंजी व्यवस्था निर्णय यानी ऑप्टिमम फाइनेंसिंग डिसीजन, कि कितनी पूंजी इन्वेस्ट कराई जाए शेयर होल्डर से और उन्होंने जितनी पूंजी लगाई है उस हिसाब से उनको किस तरीके से आगे और प्रोसीड किया जाए ताकि उनकी पूंजी का सही उपयोग हो सके।
फिर तीसरी बात आती है कि अनुकूलतम लाभांश निर्णय। अब प्रॉफिट जब गेन कर लिया है या लाभ अर्जित कर लिया है तो किस तरीके से अर्जित लाभ का क्या कर सके हम, उनको डिवाइड कर सके किन के बीच, शेयर होल्डर्स के बीच। अब सारा तो शेयर होल्डर्स को नहीं दे सकते ना, कुछ तो कंपनी को अपने पास रिटेन करना पड़ेगा या सुरक्षित रखना पड़ेगा, ताकि अगर इन फ्यूचर कोई समस्या आती है और भी कोई इन्वेस्टमेंट प्लान करना है तो उनके पास फंड होना चाहिए या पूंजी होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो बात आती है कि लाभांश जो है उसको किस तरीके से हम डिवाइड करें या उनका अनुकूलतम प्रयोग किस तरीके से करें। तो ये फर्स्ट जो आपने ऑब्जेक्टिव समझा, जिसे हम कहते हैं वेल्थ मैक्सिमाइजेशन, या किसका wealth maximisation, wealth maximisation of share holders, या इसे हिंदी में कहते हैं हम संपदा का अधिकतम उपयोग करना। आइए हम दूसरे बिंदु की तरफ चलते हैं या उसके दूसरे उद्देश्य को जानते हैं। इसका दूसरा उद्देश्य है लाभों को अधिक करना, यानी प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। अब व्यवसाय है, हर व्यवसाय का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो है प्रॉफिट गेन करना, और किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हम गेन कर सकते हैं या अर्न कर सकते हैं। अब इस तर्क को देखते हैं कि जो ज़्यादा से ज़्यादा या लाभों को अधिकतम प्राप्त करने के विषय में उसके पक्ष में कुछ तर्क हैं, वो देख लेते हैं कौन-कौन से तर्क हैं। देखो बच्चों, सिंपल सी बात है, अगर प्रॉफिट ज़्यादा होगा तो क्या-क्या हो सकता है, कंपनी आपको अपने आप को ग्रोथ कर सकती है, अपने आप को एक्सपैंड कर सकती है, वो क्या हो जाएगी, इकोनॉमिकली स्ट्रांग हो जाएगी। उसके बाद क्या हो सकता है, वो सोसाइटल बेनिफिट्स के लिए काम करेगी, सामाजिक कल्याण के लिए काम करेगी, और उनके लिए ये डिसीजंस लेना इजी हो जाएगा कि वो रिसोर्सेस यानी जो संसाधन है उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करें और किन किन को करें। इसके बाद जब अधिकतम लाभ की बारी आती है तो इन फ्यूचर अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है कि नया इन्वेस्टमेंट प्लान करना है या कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है मार्केट में, उसके लिए उनको पैसे ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, उनके सॉल्यूशंस फाइंड आउट करने के लिए ऋण बढ़ गया है, उस स्थिति में क्या होगा, जो अधिकतम लाभ रिजर्व करके रखा था, ये जो फंड है हेल्प करते हैं उनको उन प्रॉब्लम से बाहर आने के लिए या उन इन्वेस्टमेंट्स को प्लान करने के लिए। इसके बाद अगर हम इसके पक्ष में और एक तर्क समझें तो जो वित्त प्रबंध है वो व्यवसाय के पीछे पीछे चलता है। अगर व्यवसाय का ही मुख्य उद्देश्य है लाभार्जन करना तो इट इज़ ऑटोमेटिकली दैट कि जो वित्त प्रबंध है यानी FINANCIAL MANAGEMENT है, इसका भी मुख्य उद्देश्य होगा क्या करना, ज़्यादा से ज़्यादा या अधिकतम लाभ को प्राप्त करना। अब हमने पक्ष में तर्क समझे, इसके बाद आइए हम इसके कुछ विपक्ष में तर्क समझते हैं। देखिए बच्चों, पैसा पैसे को खींचता है, ये किसी महान विद्वान ने कहा है। और जहाँ रिस्क होता है, मतलब जहाँ जोखिम जहाँ होता है, वहाँ पे क्या होता है, लाभार्जन भी ज़्यादा होता है। ये कुछ विद्वानों ने बताया है हमें। लेकिन बच्चों, इन स्टेटमेंट के साथ आप क्या जानते हैं, इन रिस्क को क्या किया जाता है, लाभार्जन या अधिक लाभ को प्राप्त करने के लिए इन रिस्कों को क्या कर दिया जाता है, अनदेखा कर दिया जाता है। उसके साथ साथ जब व्यक्ति या व्यवसाय अधिक लाभार्जन करने लगते हैं तो वो सामाजिक कल्याण को अनदेखा कर देते हैं, उस तरफ ध्यान नहीं देते। इसके बाद अगर हम देखें तो वो लॉन्ग टर्म जो है प्रॉफिट्स और शॉर्ट टर्म प्रॉफिट्स में डिफरेंसेस नहीं समझते। मतलब अगर उनको दीर्घावधि के लिए कोई वस्तु या कोई इन्वेस्टमेंट प्लान ज़्यादा बेनिफिट दे रहा है या प्रॉफिट दे रहा है और कोई शॉर्ट टर्म बेसिस पे कर रहा है, तो उनको लिए, उनके लिए यह महत्वपूर्ण नहीं है कि उनको लॉन्ग टर्म बेनिफिट मिल रहा है या शॉर्ट टर्म बेनिफिट मिल रहा है। उनके बीच में क्या कोई क्या डिस्क्रिमिनेशन या डिफरेंसेस नहीं समझते, उनको सिर्फ मतलब है तो लाभार्जन करने से है। और इसके बाद आर्थिक असमानताओं में क्या करते हैं, ये वृद्धि कर लेते हैं, जिससे कि सोसाइटी में जो लोग रहते हैं उनके बीच भी समस्याएं उत्पन्न होने लग जाती हैं। और ये क्या करते हैं, ये भ्रष्टाचार और काले धन को क्या करना, उसको संचय करते हैं जो लोग, उसको बढ़ावा देते हैं। अब जब बढ़ावा देते हैं तो यहाँ पे क्या ख़त्म हो जाती है, मानवता ख़त्म हो जाती है। और यहाँ पे लोग क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ लाभार्जन करने में लगे होते हैं। तो ये तो अभी हमने समझा सेकेंड पॉइंट। अब इसके बाद हम थर्ड पॉइंट की ओर चलेंगे, इसके अन्य उद्देश्यों को समझेंगे। अब इनके अगर अन्य उद्देश्यों को देखें तो वो कुछ इस प्रकार हैं। उसके अनुसार न्यूनतम लागत पर पर्याप्त कोषों को प्राप्त करना तथा इनकी नियमित पूर्ति बनाए रखना। दूसरा उद्देश्य इनका है कि कोषों को सुरक्षित रखना। इसके बाद उपलब्ध वित्तीय कोषों का अनुकूलतम उपयोग सुनिश्चित करना। फिर आता है प्रभावी वित्तीय नियंत्रण स्थापित करना ताकि अल्प पूंजीकरण एवं अति पूंजीकरण की स्थितियों को टाला जा सके और अंशधारियों द्वारा क्रय किए गए अंशों पर पर्याप्त प्रत्यय सुनिश्चित करना। ये इसके इन दो जो मैंने पहले जो उद्देश्य बताया, इसके अलावा ये दो अलग, ये अलग उद्देश्य हैं। अब अगर हम इन उद्देश्यों को समझने के बाद अगर निर्णय निकालें तो किसी भी व्यवसाय का जो उद्देश्य है वो ज़्यादा से ज़्यादा लाभार्जन या अधिकतम लाभार्जन न होकर क्या होना चाहिए, उचित तथा संतोषप्रद लाभार्जन होना चाहिए। और वो लाभार्जन हमेशा क्या होना चाहिए, सोसाइटल बेनिफिट के लिए, समाज के कल्याण की ओर प्रेरित होना चाहिए और ऐसे होना चाहिए जो कि मानवता बनाए रखे।
तो बच्चों, इस तरीके से हमने जो वित्तीय प्रबंध है उसके उद्देश्यों को अच्छी तरीके से जाना है। बच्चों, हमने फाइनेंसिंग डिसीजन की बात की थी फाइनेंसिंग मैनेजमेंट के ऑब्जेक्टिव्स को पढ़ते समय। जब उद्देश्यों की बात कर रहे थे वहाँ पे मैंने फाइनेंसिंग डिसीजंस की बात की थी। तो चलिए आइए अब इन डिसीजंस को हम डिटेल में पढ़ेंगे। जैसे कि आप इस स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस स्क्रीन पर आपको एक चार्ट दिख रहा है। इसमें आपको जो फाइनेंसिंग डिसीजन तीन टाइप के होते हैं वो दिख रहे हैं। पहला है विनियोग निर्णय, दूसरा है वित्त व्यवस्था निर्णय और तीसरा है लाभांश निर्णय। बच्चों, इंग्लिश में हम इसे शॉर्ट में अगर याद करते हैं तो फाइनेंसिंग डिसीजंस को जो तीन डिसीजंस होते हैं उसको हम जो है I F D के रूप में याद करते हैं। I stands for investment decision, F stands for financing decisions and D stands for division dividend decisions. और हिंदी में हम इसे कहेंगे विनियोग निर्णय, दूसरा वित्त व्यवस्था निर्णय और तीसरा है लाभांश निर्णय। अब इन जो निर्णय हैं हम इन निर्णयों को एक एक करके आइए डिटेल में जानते हैं और इनको जो घटक इफेक्ट करते हैं या जो फैक्टर्स हैं जो इनको इफेक्ट करते हैं उन फैक्टर्स के बारे में भी जानते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं विनियोग निर्णय यानी इन्वेस्टमेंट डिसीजंस क्या होते हैं। बच्चों, इन्वेस्टमेंट डिसीजन जो भी फंड व्यवसायी के पास है, अब उस व्यवसायी को किस प्रकार की संपत्तियों में अपने फंड को या अपने पास जो पूंजी रखी है उसको विनियोग करना है, यानी उसका इन्वेस्टमेंट प्लान करना है। किस तरीके से या किस प्रकार की संपत्तियों में विनियोग करने से वो लाभ प्राप्त कर सकता है, यह डिसाइड करना इस विनियोग निर्णय का पार्ट होता है। इसमें देखिए दो प्रकार की संपत्तियों में जो है व्यवसायी है वो इन्वेस्ट करता है। पहला है दीर्घकालीन संपत्तियां, यानी जिसे हम कहते हैं लॉन्ग टर्म संपत्तियां। इनमें क्या होता है, इनमें कैपिटल बजटिंग के थ्रू, जो कि मैंने आपको इस अध्याय के शुरू में ही बताया था, इसके थ्रू ही इन्वेस्टमेंट प्लान किया जाता है, जो कि फिक्स्ड एसेट्स में होता है। मान लीजिए कोई बड़ी मशीन खरीदनी है, अब उस मशीन को खरीदने से पहले मार्केट में उसकी ओरिजिनल वैल्यू क्या है, उस मशीन के लिए मार्केट में कंपटीशन कितना है, कितने मार्केट में कॉम्पिटिटर्स हैं और उससे रिलेटेड कितनी अच्छी और टेक्नोलॉजीज विद्यमान हैं।
और ये लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स कितना दे सकती हैं, मतलब दीर्घकालीन कितने लाभ प्रदान कर सकती हैं, यह भी देखना है। तो यह दीर्घकालीन संपत्तियों में जब विनियोग किया जाता है तो इन सब चीज़ों के बारे में ध्यान रखा जाता है। उसके बाद आती है बात अल्पकालीन संपत्ति यानी शॉर्ट टर्म प्लान्स को हम देखना है। अब इसमें क्या होता है, रोकड़, स्टॉक, देनदार, इन सभी में जब विनियोग किया जाता है तब इन संपत्तियों के बारे में सोचा जाता है। अब जब ये संपत्तियाँ जो है वो इनके पीछे क्या होता है, पर्याप्त विनियोग होना ज़रूरी है, तभी ये क्या करती हैं, तरलता को प्रभावित करती हैं। अब ये जो संपत्तियाँ मैं आपको बता रही हूँ, ये जो संपत्तियाँ मैंने आपको बताई, रोकड़, स्टॉक और देनदार, ये जो संपत्तियाँ हैं इनमें जब हम विनियोग करते हैं तो उसमें क्या करते हैं, जो लाभ प्राप्त हो रही है और जो तरलता आ रही है उनमें पहले तुलनात्मक अध्ययन करते हैं, उसके बाद ही हम इनमें विनियोग करते हैं। तो ये तो पहली बात हुई कि विनियोग निर्णय हुआ क्या और किस तरीके से इनमें जो है हम विनियोग करते हैं या इन्वेस्टमेंट प्लान करते हैं, कौन-कौन से बेसिस पे। अब आइए हम जानते हैं ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो इनको इफेक्ट करते हैं या जो घटक हैं जो इनको प्रभावित करते हैं। जो पहला फैक्टर है वो है विनियोग निर्णय को प्रभावित करने वाले घटक में जो है दीर्घकालीन विनियोग। अब क्या होता है, ये कैसे होता है, जैसे मैंने बताया मशीन लेना है या कोई लैंड लेना है, ठीक है, या कोई नया प्लांट खरीदना है, तो ये दीर्घकालीन विनियोग है। अब इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो इम्पोर्टेंट हैं, इसमें जो होता है परियोजनाओं का रोकड़ प्रवाह यानी प्रॉपर कैश फ्लो होना चाहिए, पहला इसका बिंदु आता है। मतलब कैश का इनफ्लो और कैश का आउटफ्लो जानना बहुत ज़रूरी है। कैश का इनफ्लो कब पता चलेगा कि जब जो आय हो रही है उसको जानना, कैश का आउटफ्लो जो इन्वेस्टमेंट प्लान कर रहे हैं या जो खर्च कर रहे हैं उनको जानना, और उनका तुलनात्मक अध्ययन करने के बाद ही किसी भी विनियोग को प्लान करना। फिर दूसरा इसमें जो घटक है वो क्या है, प्रत्यय की दर यानी रेट ऑफ रिटर्न, कि कोई भी इन्वेस्टमेंट प्लान किया उसमें रेट ऑफ रिटर्न क्या है, कि कितना रिटर्न हमको मिल रहा है। जैसे कि आपने जनरल भाषा में भी सुना होगा कि आप बैंक में एफडी करते हैं, उसमें आपको इतना प्रतिशत ब्याज की दर से आपको मिलता है पैसा, इतने जितने भी समय अवधि के लिए आपने एफडी कराया है। तो ये सब चीज़ें इसमें इंक्लूड होती है। इसमें तो ये होता है रिटर्न मिलना। अब अगर हम इसको व्यावसायिक रूप से देखें तो रेट ऑफ रिटर्न जो भी इन्वेस्ट किया है उसमें कितना रिटर्न मिल रहा है ये जानना बहुत ज़रूरी होता है। इसके बाद जो तीसरा फैक्टर होता है वो है संबंधित विनियोग कसौटी यानी इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया इन्वॉल्व।
क्या कौन कौन से क्राइटेरियाज को देखना चाहिए? मान लीजिए मशीन खरीद खरीद रहे हैं तो मार्केट में और कितने अच्छे ब्रांड्स अवेलेबल हैं? नई टेक्नोलॉजी के साथ उसी इन्वेस्टमेंट एक्सपेंस में हमें क्या मिल सकता है? ये सारी चीज़ें हमको देखना है। तो ये जो तीन फैक्टर हैं, वो दीर्घकालीन विनियोग में आते हैं। अगर हम शॉर्ट टर्म बेसिस पे और अल्पकालीन विनियोग को जानें तो अल्पकालीन विनियोग निर्णय के अंतर्गत जो हम वर्किंग कैपिटल होता है या कार्यशील पूंजी उसको देखते हैं। ये जो कार्यशील पूंजी होती है बच्चों, ये ना तो बहुत अधिक होनी चाहिए और न ही बहुत कम होनी चाहिए। अगर यह ज़रूरत से ज़्यादा होगी तो यह तरलता में वृद्धि करेगी और जो लाभ है उसको कम कर देगी। और अगर ये बहुत कम होगी वर्किंग कैपिटल, या हम जो इसको कहते हैं कार्यशील पूंजी, ये अगर बहुत कम होगी तो क्या होगा, जो दैनिक खर्च हैं या लेनदारों को जो भुगतान करना है उसमें समस्याएं आएंगी। तो इसमें भी विनियोग करने से पहले हमें जो वर्किंग कैपिटल है या कार्यशील पूंजी है उसके बारे में अच्छे से पहले जान लेना चाहिए और उसके बाद ही हमें क्या करना चाहिए, इसमें इन्वेस्टमेंट प्लान करना चाहिए। जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया है कि अल्पकालीन विनियोग में क्या होता है, तरलता और लाभप्रदता के बीच में तुलनात्मक अध्ययन करने के बाद ही क्या किया जाता है, इस तरीके के इन्वेस्टमेंट को प्लान किया जाता है या इस तरह के विनियोग का निर्णय लिया जाता है। तो बच्चों इस तरीके से पहले हमने जो है पहला जो निर्णय है या जो पहला फाइनेंसिंग डिसीजन है, फाइनेंशियल डिसीजन है, जिसे हम इन्वेस्टमेंट डिसीजन कहते हैं, उसको समझा।